नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Unique Medicine। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे Silver नाइट्रेट जेल के बारे में। जो इसका जो ब्रांडेड नेम है वो silverex ionic है, जो कि एक ट्रेडमार्क कंपनी है। दोस्तों, 20 ग्राम की इस ऑइंटमेंट की यानी इस जेल की पैकिंग होती है। 20 ग्राम की पैकिंग में ये आपको मिल जाता है। इसके साथ ही इसके बहुत सारे फायदे हैं जो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और दोस्तों वीडियो पसंद आता है तब इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, यहाँ जो आप देख रहे हैं ये मेडिसिन अपने generic name silver nitrate gel यानी दवाई अपने मूल नाम Silver नाइट्रेट जेल के नाम से मार्केट में मिल जाती है और इसके साथ ही ये इसका ब्रांडेड नेम हो जाता है। तो इसके ब्रांडेड नेम अलग अलग हो सकते हैं, बट दवाई का जो साल्ट होगा वो Silver नाइट्रेट जेल होगा। तो दोस्तों, हम जान लेते हैं इस मेडिसिन के फायदे क्या क्या हैं और इसके बाद हम जानेंगे इसकी बेसिक जानकारी। तो सबसे पहले हम इसके फायदे जान लेते हैं। दोस्तों, ये एक एंटी इन्फेक्टिव एजेंट ड्रग है, यानी एक ऐसी मेडिसिन है जो कि एंटी इन्फेक्टिव है, यानी infection के अगेंस्ट वर्क करती है। तो इस तरह की कैटेगरी वाली ये मेडिसिन है जो कि ट्रीट करती है विभिन्न प्रकार के स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम को, जैसे कि स्किन का बर्निंग हो जाता है, स्किन पर कहीं आपको फोड़े फुंसी हो जाते हैं, कुछ दाने जैसे हो जाते हैं, जलन हो जाती है या कट जाता है या स्किन में कुछ लग जाता है, तो उस समय ये मेडिसिन को डॉक्टर अप्लाई कराते हैं, डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं और ये मेडिसिन अपने काफी अच्छे रिजल्ट जो है पेशेंट को देती है। दोस्तों, बात कर लें infection के केस में, तो ये बैक्टीरिया को मारती है, उसकी ग्रोथ को रोकती है और जख्म पर यानी घाव पर जो पस बनता है उसको भी रोकने का काम करती है। साथ ही कभी-कभी ये मेडिसिन जो है ब्लीडिंग वगैरह को भी रोकती है। जैसे अचानक किसी को कोई cut या घाव लग जाता है तब वहां से बहुत ज्यादा ब्लीडिंग होने लगती है, तो उस समय भी इस मेडिसिन को अगर अप्लाई किया जाता है तब ये ब्लड को रोकने का काम करती है, क्योंकि ये जो वर्क करती है वो एक बैरियर की तरह काम करती है, यानी ब्लड और जो उसका खुला हुआ मुंह है जख्म का, उस पे बैरियर की तरह काम करके ब्लड को रोकने का काम करती है। दोस्तों, इसके साथ ही डॉक्टर जो है इसका स्टिचिंग के टाइम पर भी यूज करते हैं। जैसे जख्म वगैरह किसी को cut लग जाता है तो उस, उस जगह पर जो है टांके लगाए जाते हैं, स्टिचिंग वगैरह डॉक्टर करते हैं, तब उसके बाद भी इस मेडिसिन को अप्लाई किया जाता है। दोस्तों, इसको सिर्फ एक्सटर्नल यूज किया जाता है, इंटरनली इसका कोई यूज नहीं किया जाता है। तो दोस्तों, थोड़ा सा जान लेते हैं कि मेडिसिन अपने क्या साल्ट कॉम्पोजिशन है, किस तरह के इफेक्ट रखती है, क्या एमआरपी है। तो ये बेसिक जानकारी जानना बहुत ही जरूरी है। दोस्तों, कंपोजिशन की अगर हम बात कर लें तो इसमें Silver नाइट्रेट इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग मिल जाता है 0.2% वेट बाय वेट की फॉर्म में, और यहाँ पर आपको इथाइल अल्कोहल इंडियन फार्माकोपिया के अकॉर्डिंग अप्रोक्स 4% वॉल्यूम बाय वॉल्यूम की फॉर्म में मिल जाता है।
दोस्तों, इसके साथ ही जेल बेस मिल जाते हैं आपको क्वांटिटी सफिशिएंट। जेल बेस क्या है? क्वांटिटी सफिशिएंट होने का मतलब ये है कि इस मेडिसिन का जो कंपोजिशन है इसको बल्कि करने के लिए, यानी इसको बढ़ाने के लिए जेल बेस जो है मिलाए जाते हैं। दोस्तों, इसको अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही इसका अप्लाई करना है, यूज करना है। इसको 30 डिग्री से ज़्यादा के टेम्परेचर पर स्टोर नहीं करना है, उससे नीचे नीचे के टेम्परेचर पर स्टोर करना है, फ्रीज वगैरह में नहीं रखना है। दोस्तों, ये एक एक्सटर्नल यूज मेडिसिन है, तो हमेशा इसका आपको बाहरी यूज करना है। जैसे आपके बॉडी पर कहीं कोई घाव, cut या कोई वुंड वगैरह लग जाता है या कहीं स्टिचिंग हो जाती है तो उस समय इसका एक्सटर्नल यूज करना है, इसका इंटरनली यूज कहीं नहीं करना है। तो यह ध्यान रखने वाली बात है। इसके साथ ही दोस्तों, ये रेड स्ट्रिप मेडिसिन है, यानी ये हमेशा आपके डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर ही ली जानी चाहिए। दोस्तों, यहाँ इस मेडिसिन का लाइसेंस नंबर हो जाता है। इसको विरचाओ बायोटेक प्राइवेट लिमिटेड ने मैन्युफैक्चर किया है। और इसके साथ ही दोस्तों, यहाँ बात कर लें अगर हम इसके एमआरपी की और इसके मैन्युफैक्चरिंग एक्सपायरी डेट की, तो यहाँ इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग है वो नवंबर 2020 की है, एक्सपायरी अक्टूबर 2022 तक की है। तो दोस्तों, यहाँ इसकी एक्सपायरी मैन्युफैक्चरिंग डेट हो जाती है। इसके साथ ही इसका जो एमआरपी है वो वन हंड्रेड थर्टी रुपीज है। तो लगभग एक सौ तीस रुपए या इससे कुछ कम में आपको किसी भी मेडिकल स्टोर से मिल जाती है। दोस्तों, एमआरपी समय और एरिया के हिसाब से बदलते रहते हैं, तो हो सकता है आपके एरिया में ये मेडिसिन कुछ कम या ज़्यादा में मिल सके। तो दोस्तों, ये इस मेडिसिन के फायदे और बेसिक जानकारी की बात हुई। अब हम बात कर लेते हैं कि इस मेडिसिन के कॉन्ट्राइंडिकेशंस क्या-क्या हो जाते हैं। दोस्तों, जो ऐसे पेशेंट होते हैं जिन्होंने पहले इस मेडिसिन का यूज किया है और अगर उनको एलर्जिक सिम्टम्स आए हैं, यानी उनको एलर्जी वगैरह हुई है, तब इस मेडिसिन को यूज करने से पहले अपने डॉक्टर को बता दें। उनको बता दें कि डॉक्टर साहब, मुझे इस तरह की मेडिसिन से पहले प्रॉब्लम हुई है। तो फर्दर उस तरह से जिस तरह से आपके डॉक्टर बताएंगे उस तरह से आपको यूज करना होता है। दोस्तों, इसके साथ ही ये मेडिसिन कुछ अदर मेडिसिन के साथ इंटरेक्ट करती है, तो हमेशा आपको ये ध्यान रखना है कि हमेशा ये चीज अपने डॉक्टर को बतानी है और जिस मेडिसिन के साथ इंटरेक्शन होता है उसके साथ इस मेडिसिन को नहीं लेना चाहिए। दोस्तों, इसके साथ ही अगर हम साइड इफेक्ट की बात कर लें तो कुछ पेशेंट में क्या होता है कि इसको लेने के बाद स्किन बर्निंग की प्रॉब्लम हो जाती है या स्किन इचिंग की प्रॉब्लम हो जाती है, स्किन पर खुजली होने लगती है, स्किन पर रैशेज वगैरह पड़ जाती हैं, या स्किन का जो कलर है वो चेंज हो जाता है। जैसे कि किसी पेशेंट में कलर जो है लाल हो जाता है और किसी किसी पेशेंट में स्किन का कलर पीला होने लगता है, येलो होने लगता है। तो इस तरह की अगर कोई सिम्टम्स दिखते हैं तो फर्दर इस मेडिसिन को यूज ना करें। दोस्तों कुछ बात कर लें और सेफ्टी टिप्स की, तो जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनको इस मेडिसिन का यूज नहीं करना है। अगर वो करती हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह के अनुसार करें। और जो ऐसे व्यक्ति हैं जो अल्कोहल वगैरह पीते हैं, शराब पीते हैं, तो उनको इस मेडिसिन का यूज नहीं करना है। दोस्तों इसको यूज करने का तरीका ये है कि जहां पर आपको यूज करना है, आपको किसी जख्म पे या किसी cut पे या स्टिचिंग वगैरह जहां हुई है, पहले उस जगह को साफ पानी से अच्छी तरह वॉश कर लें, अच्छी तरह से धो लें। इसके बाद इसकी एक पतली सी लेयर उस पर अप्लाई कर दें। तो इस तरह से इस मेडिसिन को अप्लाई किया जाता है। दोस्तों ये थी इस मेडिसिन के बारे में एक कंप्लीट जानकारी। मैंने कोशिश की आपको एक अच्छी जानकारी देने की और मुझे आशा है कि दोस्तों जानकारी आपको पसंद आई होगी। दोस्तों जानकारी पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि उनको भी ये हेल्पफुल जानकारी मिल सके और वो भी इस तरह की जानकारी से फायदा उठा सकें। दोस्तों आप देख रहे थे Unique Medicine यूट्यूब चैनल, इस पर हम इस तरह की जानकारी वाली वीडियो लेकर आते रहते हैं। दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपका दिन शुभ।